नमस्कार बच्चों, आज हम पढ़ेंगे अध्याय 11 जिसका नाम है रचनाएं। तो बच्चों, इस अध्याय में हम विभिन्न प्रकार की आकृतियों की रचना के बारे में जानेंगे। तो बच्चों, उसके लिए हमें इस अध्याय में प्रकार, जिसे हम कंपास कहते हैं, डी और फुट्टा, सरल भाषा में कहें तो रूलर की जरूरत होगी। ठीक है बच्चों, तो आगे चलते हैं। सबसे पहले देखते हैं, हमारे पास प्रश्न है कि एक दिए हुए कोण के समद्विभाजक की रचना कीजिए। तो बच्चों, एक कोण की समद्विभाजक की रचना कैसे करते हैं, इस पे हम अभी बात करेंगे। तो बच्चों, हम जो प्रकार से कोण बना सकते हैं उसके बारे में मैं सबसे पहले आपको बता दूं कि मान लीजिए अगर हमें एक सीधी रेखा है, क्या बच्चों, उस पर हम प्रकार से अगर कोण बनाएंगे तो यहाँ पर एक चाप प्रकार को खोलकर, ठीक है बच्चों, प्रकार को थोड़ा सा खोलकर यहाँ पर इस प्रकार क्या करेंगे, इसको बिंदु यहाँ से मानकर एक चाप लगाएंगे। अब बच्चों, उसके बाद में जितना आपका प्रकार खुला है, यानी कि यहाँ से हमने खोला है, उसी को आधार मानकर इस बिंदु से हम बच्चों एक चाप लगाएंगे और ये होता है बच्चों 60 डिग्री के कोण का चाप। क्या होता है? 60 डिग्री के कोण का चाप। उसके बाद बच्चों इस 60 डिग्री के चाप से हम जब यहाँ पर रखकर प्रकार को उसके आगे जब बच्चों चाप लगाएंगे तो बच्चों ये होता है 120 डिग्री का चाप। ठीक है, आगे देखिए, आगे बच्चों यदि हम ये 60 डिग्री के चाप को और 120 डिग्री के चाप को और बच्चों जितना हमारा प्रकार खुला है इनको आधार मानकर, यानी कि यहाँ से अगर जितना हमारा प्रकार खुला है यहाँ से अगर मैं एक चाप लगाऊं और उसी प्रकार 120 से एक चाप लगाऊं तो ये जो बनने वाला कोण होगा बच्चों ये होगा 90 डिग्री का। इसी प्रकार बच्चों आप प्रकार से विभिन्न प्रकार के कोणों की रचना कर सकते हैं। यानी कि अगर मैं बात करूं, ये जो पहला चाप है 60 डिग्री का, और बच्चों यहाँ पर अगर मुझे इस यहाँ से जितना हमारा प्रकार खुला था यहाँ से एक चाप काटूं और यहाँ से एक चाप काटूं बच्चों, तो ये 60 और बीच के 60 और 0 के बीच में जो बनने वाला कोण होगा बच्चों वो होगा 45 डिग्री। क्या होगा? 45 डिग्री। उसी प्रकार बच्चों 60 यानी कि ये 90 और 120 के बीच में जो बनने वाला कोण होगा वो होगा बच्चों 105 डिग्री। और बच्चों जो 90 और 60 के बीच में जो बनने वाला कोण होगा वो 75 डिग्री होगा। तो बच्चों ये आपने जो भी चाप बनाए हैं ये हम प्रकार की सहायता से ऐसे कोणों का रचना कर सकते हैं जो लगभग 15 से क्या होती हैं, विभाजित होती हैं। तो आपने यहाँ जाना कि यदि ये जो 60 है और 60 से और इस 0 डिग्री से जब मैं यहाँ चाप काटूंगा जितना हमारा प्रकार खुला है तो बच्चों वो बनेगा 45 डिग्री। अब मान लीजिए ये 45 डिग्री है तो 45 और यहाँ से 0 से जब यहाँ से चाप काटूंगा और यहाँ से काटूंगा तो ये होगा बच्चों 30 डिग्री। उसी प्रकार जिन भी दो कोणों के मध्य आपको किसी भी चौक कोण का कोण की रचना करनी है तो उस दोनों कोणों पर खड़े होकर और जितना हमारा प्रकार खुला है और वहां से चाप लगा सकते हैं। मान लीजिए आपको 75 डिग्री का कोण बनाना है बच्चों, तो आप क्या करेंगे, सबसे पहले सबसे पहले हम यहाँ से 60 डिग्री का चाप लगाएंगे जितना हमारा प्रकार खुला है। उसके बाद बच्चों 60 और आगे लगाएंगे 120 डिग्री का, तो एक 60 से फिर बच्चों हम एक चाप लगाएंगे और 120 से चाप लगाएंगे तो ये बनने वाला हमारा कोण होगा वो होगा 90 डिग्री का। अब बच्चों हमें 75 डिग्री बनाना है तो 90 पर खड़े होकर यहाँ से जितना हमारा प्रकार खुला है एक चाप हम यहाँ से लगाएंगे और एक चाप लगाएंगे 60 से, तो बच्चों ये वाला जो कोण होगा ये होगा 75 डिग्री। इस प्रकार बच्चों हम प्रकार की सहायता से विभिन्न प्रकार के कोणों की रचना कर सकते हैं। आगे देखते हैं बच्चों प्रश्न में। तो बच्चों प्रश्न है हमारे पास कि एक दिए हुए कोण के समद्विभाजक की रचना कीजिए। मान लीजिए बच्चों एक कोण लेंगे हम अपनी तरफ से कोई भी और उसके समद्विभाजक की रचना करनी है। तो बच्चों ये हमारे पास यहाँ प्रकार है, इसे हम लेंगे। तो बच्चों ये प्रकार को यहाँ पर हम एक सिरे पर रेखा के रखकर और वहां से यहाँ से थोड़ा सा इसको खोलकर यहाँ से बच्चों हम एक चाप लगाएंगे। ठीक है बच्चों, उसके बाद बच्चों जितना हमारा प्रकार खुला है, जितना हमारा प्रकार खुला है उसी को यहाँ से इस बिंदु से जहाँ से आपने चाप काटा है यहाँ से बच्चों हम यहाँ से हम एक चाप लगाएंगे जो होगा 60 डिग्री का चाप। बच्चों क्या होगा, 60 डिग्री का चाप। ठीक है बच्चों, तो ये हमारा बच्चों हुआ 60 डिग्री का चाप। ठीक है, तो यहां से हम अब फुट्टे की सहायता से, किससे, फुट्टे की यानी कि रूलर की सहायता से 60 डिग्री को, ये 60 डिग्री की जो रेखा यानी कि यहां से मिलाएंगे, 60 डिग्री का कोण बनाएंगे। ये बच्चों इस रेखा को हम यहां से मिलाएंगे।
और ये होगा बच्चों हमारा 60 डिग्री का कोण। उसके बाद बच्चों हमें इस कोण का समद्विभाजक करना है, समद्विभाजक। तो बच्चों हम प्रकार लेंगे, सबसे पहले क्या लेंगे, प्रकार, और इस चाप को यानी कि जो ये चाप है 60 डिग्री का, इस यहाँ पर हम बच्चों प्रकार को रखेंगे और इस चाप से आधी से ज़्यादा प्रकार को खोलकर, ठीक है बच्चों, आधी से ज़्यादा प्रकार को खोलकर यहाँ एक चाप लगाएंगे। ठीक है बच्चों, उसी प्रकार बच्चों फिर हम इस बिंदु पर यानी कि यहाँ 60 डिग्री से एक चाप और लगाएंगे और इसको यहाँ बच्चों काटेंगे। ठीक है बच्चों, तो ये जो चाप जहाँ प्रतिच्छेद करेंगे एक दूसरे को, वहां से हम इसको फुट्टे की यानी कि रूलर की सहायता से मिलाएंगे, यानी कि इस बिंदु को हम इससे मिलाएंगे। तो बच्चों ये वाला जो कोण हो यानी कि ये हमारा बच्चों होगा कि एक दिए हुए कोण का समद्विभाजक होगा, यानी कि ये पूरा कोण बच्चों अगर 60 डिग्री का है तो ये वाला कोण होगा 30 डिग्री और ये वाला कोण होगा 30 डिग्री। तो आप इस प्रकार किसी भी कोण, दिए हुए कोण का समद्विभाजक कर सकते हैं। आगे चलते हैं बच्चों अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है बच्चों कि हमारे पास एक दिए हुए रेखाखंड का लंब समद्विभाजक की रचना कीजिए। तो बच्चों देखते हैं कि यदि किसी रेखाखंड का हमें लंब समद्विभाजक करना हो तो बच्चों लंब समद्विभाजक का मतलब होता है कि ऐसा रेखाखंड जो इस रेखाखंड को बिल्कुल बीच में से काटे और वहां पर 90 डिग्री का कोण बनाए। तो बच्चों इसके लिए हमने सबसे पहले जरूरत होगी प्रकार की, तो एक प्रकार यहाँ हम लेंगे और हमें एक यहाँ पर जरूरत होगी रूलर यानी कि फुट्टे की। ठीक है बच्चों, तो सबसे पहले हमें करना क्या है, देखिए सबसे पहले यहाँ पर प्रकार को जितनी बच्चों ये रेखा है, जितनी ये रेखा है उसके आधे से ज़्यादा प्रकार को हमें यहाँ खोलना है। तो बच्चों ये आधे से ज़्यादा यहाँ प्रकार को खोलना है, तो ये हमने आधे से ज़्यादा यहाँ प्रकार को खोल दिया। उसके बाद बच्चों यहाँ हमें इस रेखा के इस किनारे से यहाँ पर ऊपर की तरफ एक चाप लगाना है। क्या करना है? एक चाप लगाना है। उसी प्रकार बच्चों फिर यहाँ से नीचे की तरफ भी एक चाप लगाना है, यानी कि एक चाप हम यहाँ लगाएंगे। ठीक है बच्चों, फिर उसी प्रकार रेखा के दूसरे बिंदु से, रेखा के दूसरे बिंदु से हम यहाँ से एक चाप इसको मिलाएंगे, यहाँ से यहाँ चाप काटेंगे बच्चों, और एक चाप उसी प्रकार हम यहाँ लगाएंगे। ठीक है बच्चों, और जहां ये दोनों चाप काटेंगे बच्चों ऊपर और नीचे, इनको हम फुट्टे की सहायता से आपस में मिलाएंगे। ठीक है बच्चों, और यहां से इसको हम मिलाएंगे। तो ये बच्चों एक रेखाखंड का, मान लीजिए ये ए बी है और ये बिंदु ओ पर काट रहे हैं, तो ये एक रेखा यानी कि एक रेखाखंड का क्या होगा, समद्विभाजक, यानी कि दो बराबर बराबर बांटेगा। और यहाँ जो बच्चों जो कोण बनेगा वो होगा 90 डिग्री का। तो ये इस रेखा का लंब समद्विभाजक होगा, यानी कि ये जो एम एन है, ये एम एन है रेखा, ये ए बी की क्या होगी, लंब समद्विभाजक होगी। ठीक है बच्चों, आगे देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है बच्चों की एक दी गई किरण के प्रारंभिक बिंदु पर 60 डिग्री के कोण की रचना कीजिए। तो बच्चों प्रकार से कोण किस प्रकार बनता है उस पर हम देखेंगे। तो बच्चों एक प्रारंभिक बिंदु पर, यानी कि ये मान लीजिए रेखा ए बी है और इसके प्रारंभिक बिंदु पर यानी कि यहाँ पर हमें एक 60 डिग्री के कोण की रचना करनी है। तो बच्चों उसके लिए हमें प्रकार और एक रूलर की जरूरत होगी। तो बच्चों प्रकार से यहाँ पर सबसे पहले हम यहाँ से इस प्रकार को थोड़ा सा हम खोलेंगे और यहाँ से एक चाप लगाएंगे इस तरह। ठीक है बच्चों, अब जितना हमारा प्रकार खुला है, जितना हमारा प्रकार खुला है उसको इस बिंदु से जहां से हमने काटा है वहां से एक चाप यहाँ इस यहाँ लगाएंगे। तो बच्चों ये वाला जो चाप होगा, ये वाला जो चाप होगा ये किसका होगा, 60 डिग्री का चाप होगा। किसका, 60 डिग्री का। और हमें जिस कोण की रचना करनी है बच्चों वो भी होगा 60 डिग्री का। तो इसे हम यहाँ पर, इसे हम यहाँ पर रूलर की सहायता से मिलाएंगे। तो बच्चों इसको यहाँ से मिलाएंगे। तो बच्चों ये जो बनने वाला कोण होगा, ये जो बनने वाला कोण होगा 60 डिग्री का होगा। तो बच्चों इससे आप किसी भी यानी कि प्रकार से विभिन्न प्रकार के कोणों की रचना कर सकते हैं। मान लीजिए यहाँ 90 डिग्री का कोण होता तो यहाँ से मैं जितना हमारा प्रकार खुला है यहाँ पर एक चाप और लगाता और फिर बच्चों यहाँ नब्बे एक सौ बीस पर रखकर और फिर यहाँ 60 पर रखकर ये जो बच्चों इस ये जो कोण होता हमारा ये होता 90 डिग्री का। तो आप इससे जो प्रकार से विभिन्न प्रकारों के कोणों की रचना कर सकते हैं। आगे देखते हैं बच्चों अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित कोण की रचना कीजिए और चांदे के द्वारा मापकर इसकी पुष्टि कीजिए। तो बच्चों इसके लिए सबसे पहले हमें शेप्स में एक रेखा खींचेंगे बच्चों यहाँ पर। ठीक है बच्चों, अब इस पर हम एक 75 डिग्री के कोण की रचना करेंगे। तो बच्चों उसके लिए हमें जरूरत होगी प्रकार की और एक जरूरत होगी हम फुट रूलर की। ठीक है बच्चों, तो तो सबसे पहले बच्चों हम 75 डिग्री के कोण की रचना करने के लिए यहाँ पर रेखा के एक किनारे से यहाँ से बच्चों प्रकार को थोड़ा सा खोलकर यहाँ से बच्चों एक चाप लगाएंगे। ठीक है, और उसके बाद बच्चों जितना हमारा प्रकार खुला है यहाँ से हम एक चाप और लगाएंगे, एक चाप लगाएंगे जो होगा 60 डिग्री का चाप।
ये होगा बच्चों 60 डिग्री का चाप। अब बच्चों हमें जो 75 डिग्री का कोण बनाना है उसके लिए हमें सबसे पहले 90 डिग्री का कोण बनाना होगा। तो बच्चों यहाँ से जहाँ से आपने 60 डिग्री का कोण बनाया है, यहाँ से आपने 60 डिग्री का चाप लगाया है, तो जितना जहाँ प्रकार खुला है उतना ही चाप हम यहाँ पर एक और लगाएंगे, वो होगा बच्चों 120 डिग्री का चाप। किसका होगा? 120 डिग्री का चाप। ठीक है बच्चों, उसके बाद बच्चों यहाँ पर 60 पर जितना प्रकार हमें खुला, हमारा खुला है उसको यहाँ पर रखकर एक चाप हम यहाँ लगाएंगे। ठीक है बच्चों, और फिर एक चाप जितना प्रकार खुला है यहाँ पर हम लगाएंगे। और ये बच्चों जहाँ पर एक दूसरे को काटेंगे उस रेखा वहां से हम इसको रेखा के बिंदु से मिलाएंगे और वो होगा बच्चा हमारा 90 डिग्री का कोण। तो ये होगा बच्चों हमारा 90 डिग्री का कोण, ये होगा हमारा 90 डिग्री का कोण। अब बच्चों 90 और 60 के बीच में बनता है 70 डिग्री का कोण। तो जितना हमारा ये प्रकार खुला है यहाँ से हम एक चाप लगाएंगे यहाँ पर। ठीक है बच्चों, उसी प्रकार एक चाप हम लगाएंगे यहाँ से, ठीक है बच्चों, तो ये दोनों जहां पर काटेंगे बच्चों वो होगा हमारा 75 डिग्री का कोण। तो ये होगा बच्चों हमारा पिचहत्तर डिग्री का कोण। ठीक है बच्चों, तो ये जो बनने वाला कोण होगा ये होगा पिचहत्तर डिग्री का कोण। तो बच्चों देखा आपने हमने किस प्रकार प्रकार की सहायता से और रूलर की सहायता से विभिन्न प्रकारों के विभिन्न प्रकार के कोणों की रचना की। तो बच्चों इसी के साथ इस अध्याय का जो भाग एक है वो यहीं समाप्त होता है। और बच्चों मिलते हैं इस अध्याय के भाग दो में आगे, तब तक के लिए धन्यवाद।